इसा लगता है कि जंग छेड़ी हुई है लड़ाई छेड़ी हुई है हिंदुस्तान पाकिस्तान का रखा है हम लोग के साथ हम यह पूछना चाहते हैं कि क्या आप इन सत्तर करोड लोगों को अपना नहीं मानते क्या आप केरला के लोगों को अपना नहीं मानते क्या आप तेमिल नाडू के लोगों को अपना नहीं मानते क्या आप करनाटका के दिल्ली के पंजाब के वेस्ट बेंगॉल के लोगों को अपना नहीं मानते क्या यह सारे पराये हैं क्या यह भारत के नागरिक नहीं है यहां क सत्तर करोड लोगों ने विपक्ष के लोगों को चुनके सरकार बनाई समविधान के अंदर लिखा है कि इन सरकारों की क्या पावर है शिक्षा की पावर, राज्य सरकारों की स्वास्थ की पावर, राज्य सरकारों की संविधान के अंदर लिखा है कि क्या-क्या पावर है आप हमें अपना कामिन neatly करने देते हैं साही विपक्ष की सरकारों को तरह तरह से प्रताडित करने के लिए आज केंद्र सरकार सारे हथकंडे अपना रही है मोटे मोटे तार पर देखें तो तीन तरह से केंदर सरकार विपक्ष की सरकारों को तंग कर रही है सबसे पहला केंदर सरकार जायज फंड जो हक है राज्यों का वो फंड नहीं दे रही है दूसरा तरीका गवर्नर्स के और लेफ्टिनेंट गवर्नर के जरीए रोज काम में टांगडाती है हर काम में ढंग अडाती है और तीसरा तरीका एजन्सीज को छोड़ के जिसको मर्जी पकड़ के जेल में डाले जारे है सबसे पहले मैं पहले तरीके पे आता हूँ हम सारे रोज इस बात को जेल रहे हैं कि जो जाए जो फंड उस राज्य के बनते हैं वो फंड हमें नहीं दिये जा रहे अगर केरला के लोगों को उनके हक के फंड नहीं दिये जाएंगे तो काम कैसे चलेगा सरकार कैसे चलेगी केरला की सरकार कैसे चलेगी तमिलाडू की सरकार कैसे चलेगी और हम यह भीख मांगने नहीं आए विजियन साहब यहाँ पे अपने घर के लिए अपने परिवार के लिए पैसे मांगने नहीं आए अपने बच्चों के लिए अपने भीजी बच्चों के लिए पैसे मांगने नहीं आए संविधान में लिखा है कि कितना पैसा किस सरकार को मिलेगा ये वाला टेक्स आएगा मैं इंकम टेक्स में था ये थोड़ा सा जादा जानता हूं इसको तो कितना फंड कौन सी सरकार कितना फंड इस्तेमाल करेगी कैसे इस्तेमाल करेगी finance commission होगा, finance commission तेह करेगा, ये पैसा केंडर के बाद जाएगा, ये पैसा राज्योसर का अरे जो हमारा हक है हमारा नहीं लोगों का हक है, केरला के लोगों का हक है तमिलाडू के लोगों का हक है, वेस्ट बेंगाल के पंजाब के दिल्ली के लोगों का हक है वो हकाप कैसे छीन सकते हैं लोगों का आप उनका काम कैसे रोक सकते हैं अगर आप हमारे लोगों के पैसे नहीं देंगे तो हम सड़के कैसे बनाएंगे बिजली कैसे देंगे लोगों का विकास कैसे करेंगे मैं भी दो बैनर देख रहा था उसमें लिखा था कि केरला के 8400 करोर रुपे रोके हुए और मान साथ से मैं थोड़े दिन पहले बात कर रहा था पंजाज के भी 8000 करोर से ज़्यादा फंड रोके हुए है अब एक एक फंड अभी पंजाज सरकार थोड़े दिन पहले सुप्रीम कोट में गई कि हमारा पैसा रिलीज नहीं कर रहे RDF का पैसा RDF लगए 4-5,000 करोर बनता है 5500 करोर रुपे RDF का रूरल डवलप्मेंट फंड का पैसा रिलीज नहीं कर रहे कैरल भी गया है सुप्रीम कोट की हेरिंग अब अगले अफ़ते फिक्स हुई है और तुरंट केंदर सरकार से फोन आगया आईए बैस के बात करते हैं तो हम छोटी छोटी बातों के लिए सुप्रीम कोट जाएंगे क्या ये क्या बत्तमीजी है आप अपना काम क्यों नहीं करते हैं हम हर चीज के लिए सुप्रीम कोट के पास और भी तो बहुत काम है सुप्रीम कोट भरा हुआ केसे से जनता के केसे से हम अपने फंड लेने के लिए भी हमें फंड लेने के लिए जनतरमंतर पर आके बैठना पड़ेगा आप लोगों को जानके ताज्यूब होगा दिल्ली के लोग मिलके साल में दो लाख करोड रुपए का इंकम टैक्स देते हैं दो लाख करोड और उस दो लाख करोड में से बदले में दिल्ली के लिए हमें कितना पैसा मिलता है गेस कर सकते हैं आप लोग 2,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 कपिल सिभल साब का स्वागत है दूसरी चीज गवरनर्स और लेटिनेंट के जरीए ये जिस तरह से सरकारों को तंग कर रहे हैं संविधान के अंदर साथ आफ लिखा है कि ये हमारे सब्जेक्ट्स हैं उन सब्जेक्ट्स के अंदर भी रोज गवर्नर हर राज्य के अंदर टांग डा रहे हैं सबसे इंट्रेस्टिंग तो अभी पंजाब के अंदर अपनी असेंबली का बजट सेशन कॉल करने के लिए गवर्णर के पास फाइल भेजी गवर्णर ने बजट सेशन करने की पर्मिशन नहीं दी सोचिए एक चुनियोई सरकार, फुल स्टेट, उसका मुख्यमंतरी उसकी कैबिनेट प्रस्ताफ फारिद करके कहती है कि हम फलानी तारिक से बजट सेशन बुलाएंगे और उसमें राज्य का अगले साल का बजट पास करेंगे गवर्नर ने बजट सेशन की भी पर्मिशन नहीं दी, अल्टिमेटली सुप्रीम कोट जाना पड़ा, सुप्रीम कोट ने गवर्नर को खूब लताड़ा, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इनको लताड़ का गाली गलज का सुप्रीम कोट रोज लताड़ता है, इन लोगों को फरक ही नहीं पड़ता, तो इस तरह से दिल्ली के अंदर तो आप सब लोग देखी रहें कि हर काम के अंदर किस तरह से लेटिनेंट गवर्नर हर काम के अंदर, छोटे से छोटे काम के अंदर टांग अड़ा रहे हैं, और तीसरा तरीका है, E.D. यह अब इनका एक नया हथि होता था, मुकदमे में तेह होता था कि कौन-कौन दोशी है, कौन-कौन निर्दोश है, जो दोशी है उसको सजा मिलती थी, वो जेल जाता था, मुकदमे के बाद, मुकदमा खतम होने के बाद आदमी जेल जाता था, जिसको दोशी माना जाता था, अब यह चुन, अब तेह कर लेते हैं कि इसको जेल भीजना है तो उसको पकड़ लेते हैं उसको जेल में डाल देते हैं फिर सोचते हैं अब इस पे क्या मुकदमा करें इस पे क्या केस बनाएं फिर ये केस बनाते हैं और केस बनाने के बाद फिर वो तब तक जेल में रहता है जब तक कि मुकदमा पूरा ना हो जाए और वो निर्दोट साबित ना हो जाए हमारे देश के अंदर 15-15 साल लग जाते हैं मुकदमे पूरे होने में तो 15-15 साल किसी को भी पकड़ के जेल या भी PMLA जो कानून लेके आए उसमें ही लिखा है कि जब तक उस अदुमी को किसी को भी पकड़ के जेल में डाल दो और जब तक उस अदुमी का मुकदमा पूरा नहीं हो जाता वो निर्दोश साबित नहीं हो जाता तब तक वो जेल से बाहर नहीं हो जाएगा ये तो बहुत खतरनाक है अभी हिमन् सुरेन साथ को इन्हों ने जेल में डाल दिया अभी तख उनके ओपर कुछ भी थावित न हहुआ है अभी उनके ओपर मुकदमा नहीं चलहा है अभी मुकदमा शुरू भी नहीं हुआ है अभी जाच चल रही है लेकिन अगर मुकदमे को 15 साल लगे तो हेमन सुरेन साथ 15 साल जेल में रहेंगे और ये तो किसी को भी कर दे कल मुझे पकड़ के जेल में डाल देंगे विजियन साथ को पकड़ के जेल में डाल देंगे स्केलिन साथ को पकड़ के जेल में डाल देंगे सितरमया साब को पकड़ के जेल में डाल देंगे सुफिंदर जी को किसी भी को भी पकड़ के जेल में डाल देंगे और सरकार गिरा देंगे हेमन सुरेन साब को जेल में डाला उसके अड़ तालेस घंटे तक ये लोग तोड़ने की कोशिश करते रहे J.M.M. को तोड़ देते हैं यह तो भगवान का बना और J.M.M. वालों का महान आ J.M.M. वाले जो तूतें नहीं इनके सामने तो यह अभियर किसी भी कुवी पकड़ के जेहल में डाल देंगे उसकी सरकार तोड देंगे और फिर अपनी सरकार बना लेंगे यह क्या चल रहा है। कотриरे हैं कि ऎली बरहुट है जल्वाल भरस्ट है। पूछना जाता हूँ मैंने दिल्ली में बज्ली सस्ठी बज्ली फ्री कर दी दिल्ली के अंदर। मद्य पर्देश में, गुजरात में, उत्तर पर्देश में सबसे महिंगी बिजली मिल रही है देश में तो बिजली फ्री करने वाला चोर है कि बिजली महिंगी करने वाला चोर है दिल्ली में ने सबका इलाज मुफ्त कर दिया चाए गरीब हो चाए अमीरों सरकारी अस्पटाल में चले जाओ सबका दवादारू सब फ्री मज्य पर्देश में गुजरात में अक्तर पर्देश में चले जाओ इतना महंगा इलाज चरकारी अस्पटालों का बेड़ा गर्ट कर दिया इन लोगों को मैं पूछना हूँ लोगों का इलाज फ्री करने वाला चोर है कि लोगों का इलाज महंगा करने वाला चोर है किसी को भी पकड़के चोर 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 चिंदाना चालू कर देते हैं लोग तो दोस्तों देश का बहुत बुरा हाल है मैं विजियन साब को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ उन्होंने आज ये अलख जगाई है, सब को एकठा किया है ये देश के ओल हमारा नहीं है, ये देश 140 करोड लोगों का है और आज मैं BJP वालों को कहना भी चाहता हूँ समय का चक्र घूमता है, समय बड़ा बलवान है एहंकार मत करो, भगवान ना करे कल समय का चक्र जब घूमेगा और तुम इधर होगे और हम उधर होएंगे कहीं ऐसा ना हो कि यही कानून तुमको खाने के लिए दोड़ें उसके बाद जैहिन तैंक यू के जिरिवाल जी पो दी पावरफुल स्पीच सरकार गले अट्टि मरिक्कन कुदुरे कच्वण मास्त्रम पोरा विरिम्पोल मुख्यमंदर मारे नेदाकमारे इम पिडिच्च जैहिन लिडुन नरु पुदियर इदी इलेकी राजित्तिंदे रास्त्रियम मारे इली कियान नान शिकर अट्टि मुख्यमंदरी समसारिको यारू पुर्दिबक्ष नेदाक्ले अनि निरत्ति केरलत्तिंदे केंद्रय विरूथा समर्यम तुरुरु गयान जैंदरमंदर कर दो अधेकर अगित्स के विरूद नदी मैंदर आधेकर अगैंदे सहापरावटन पुर्दिध समय कर रहा हिंदर लुथ पुरु पुद्ध अग्रे हैंप्यूल मुख्यमंक सफफुम पुद्सर्दी अछियर इसक्यर एस्परवरभण थियनोंद सबसे पहले औरनिवल चीश मिनिस्टर अफ केल श्री बिजियन जी मैं उनका बहुत धन्यबाद करता हूँ कि उन्होंने आज सर्मान को बचाने के लिए डेमोक्रेसी को बचाने के लिए फैडल स्ट्रक्चर को बचाने के लिए एक पहल की है हम सब को यहां बुलाया है हमारे हमारी पाठी के लिए जे जगा बेगानी नहीं अ मारी जिर मंदरले समरे वेदील पुजाब मुखे मंदरी समसारी को गना डेली बुखे मंदरी। पन्जाबु मुखे मंदरी उतकम प्रदीबक्षा निरे प्रधानबट समस्तान नेधाक ले होखे अनि निर्तियानै केरलात तेंडे पmeraधिष्यत परिबाडी जंदर Ralph पुर्योगमे किनने अधिन्नदे वषिडाम स्चेंगले की कुडू दल विवरें गले किननमल मकhel तो इनके 16 के 16 ठीक उन्होंने बोर्ट डाला लेकिन हमारे 20 में से 8 को invalid बोर्ट कर दिया कि इनका बोर्ट गलत डाला हुए इनको बोर्ट नहीं डालना था इन्होंने मोहर अच्छे से नहीं लगाई अरे भई वो पहली बार मोहर नहीं लगा रहे थे हर साल चक्चुनाव होता है 14-15 बार लगा रहे थे लेकिन जब वीडियो सा फिर सुप्रीम कोड जाना पड़ा जब सुप्रीम कोड ने देखा सब ने देखा कैसे वोटों के किंती हो रहे थी ऐसे प्रजाइडिंग अफसर यह किदर रखो बीजेपी वालों के का मैं इदर रख देता हूं फिर यह वाली चलो यह वाली वी इदरी रख देता हूं थोड़ा इनको बढ़ाना ऐसे आप मीडिया खड़ा है यह बात ध्यान से सुन लेना और टेलिकास कर देना अगर आपके मालिक माने तो 36 बोर्ट गिनने में 8 बोर्ट कैंसल कर दिये almost 25 परसेंट बोर्टों का घुठाला हो गया मात्र 36 बोर्ट गिनने में 25 परसेंट बोर्टों का घुठाला कर गये अभी मई जून में 90 क्रोड वोट गिनने हैं चिंता इस बात किये उसमें क्या करेंगे ये 36 वोट नहीं किन रहे एक 10 मई 10 किलोमीटर का शहर है चंडीघड वो हार नहीं सकते बरदाश्ट नहीं होती हार लेकिन पूरे देश में क्या होगा चिंता इस बात किया है तो पंजाब अपने हक मांग रहा है किसानों को MSP का बादा करके जब किसान आए यहां पर पूरी दुनिया में उसकी चर्चा हुई बड़ा अंदोलन था पूरे देश से किसान आए तो क्या कहा एक दिन अचानक से परकट होगे एक साल पेढ़े साड़े सासो किसान उनकी माथ हो गई प्रदिशेद वेदी इल केरला ते नेट्टंगल एणनी पारण्य मुख्यमंद्री केंद्र सरकार नाएंगले अधिर उक्षमाय भाशेल विमरुशिचु उनियन सरकार फेडरलिसम तगरत अनन मुख्यमंद्री कुच्चपःति We are seeing its manifestations around the country especially in opposition ruled states we have all come together to register our strong protest against this and to preserve the federal structure of India today we are marking the beginning of a renewed fight that would herald the dawn of ensuring equitable treatment of the states this fight would also strive to maintain a balance in the central state relations thus the 8th of February 2024 is going to be a red letter day in the history of the Republic of India साओधियत्य प्रते हमाय रिदी आनिनररक्क्षुंद्ध वेक्त माट्टिल्ट्री वेक्तमाइ पुरू परदिगेरनम प्रधान मंद्रिंदर भागतन व designers ट्र्याज्य तेने अईक्यातिनी विफ्ञाधं सुस्ष्टिकors अनबडिकल उनियन सर्कइने भागतनाने उन्डागु नुद्थ जंदर मंदले समरे वेदी इलनु के यार गोबी घृष्णन विश्यदाम शंगलुमा आईचे इरनु वार्तामलेईल गोबी घृष्णन विश्यदाम आईचे इवार्ताम शंगलुमौ आईचे दिलनु प्रदिष्यदाम के यार गोबी घृष्यदाम शंगलुमौ आउड़को आईचे इवार्तामलेईल इड़ दमुनन युटे निदुरुसुत्तिल नटकुन्ना केंद्र सर्कार ने यस चरिय सांगेदिगा प्रस्नम् नमकद वेगत्तिल परिगरिच्च विश्दाम शेंगल लेक्वर्यां गोवी तूड़रा अधोड़ प्रस्नम् नमकद वेगत्तिल परिगरिच्च विश्दाम शेंगल लेक्वर्यां आमाप्पी पार्टिवोडे प्रस्नम् नमकद वेगत्तिल परिगरिच्च विश्दाम शेंगल लेक्वर्यां केरल सर्कारन केंदर सर्कार नेधिरा आयिट्वल्ला प्रदुश्यदाम संगडिपिकेंडी वन्नद परिगरिच्च विश्दाम शेंगल लेक्वर्यां आमाप्पी पार्टिवोडे प्रस्नम् नमकद वेगत्तिल परिगरिच्च विश्दाम शेंगल लेक्वर्यां केरल सर्कार नेधिरा आयिट्वल्ला प्रदुश्यदाम शेंगल लेक्वर्यां केंडरत नेधिरिया केरल मुयरती इरिकेंद मुद्रा वाक्यत इन राष्ट्रिया प्राधानेत अवर तिरिच्च रण्यकोंड इवेधी इलेतान अवर् अवरक्क कढ़िए अवर्क कर्दानम अटरी अगन विभजनम उन्डाकान चिल श्रमिक्युनु एन बारण्ये करनाडगे वड़ समर्यम चुंडि काटी आद परयोक्षमाई परामर्शुच इए अधिनन मुख्यमंध्र बढ़ाई विजे नेरिट मरुपड़ि वर्यू अधिनन मरुपड़ि परयोकी आणा इत्तरम सम्स्थान सरक्कारिकल चेहिए अन्न प्रधा आन्न मुख्यमंध्रिक्य वेधी इल परयोक्षमाई अधिरम प्रजारनते कूडि इदिवसंगलिल अटित्त दिवसंगलिल तेक्के इंडियले सम्स्थानेंगलक़् बीजेपी इतर सम्स्थानेंगलक़् मरुबडी परयांडि वेरियों एननात सूजिन गोडि मुख्यमंध्रिकल वाक्के इल उन्न उन्न प्रधानमंदले पिनराय विज्जेन अधेहम इप्रदुष्यद राली अभीसंपोधने चीदुगोंड समसारी चप्पुल अधेहम परण्यदू अधेहम एडित्तू परण्यदू प्रथानमंद्री नरत्तिया इपरोक्ष विमरशनत्ते कूरुचान यदार्थतिल से केंद्र समस्थान सर्कारिकल तमिरूल बंधत्तिंडे अभागतगल चुंडी कानिच्चुगोंड नरत्तिया प्रसंगत्तिल अधेहम परण्यदू राज्यत्तिंडे आइक्कियत्तिनम अधेवड़पम्तेने अगन्नतेक्यम उके तडसं निल्कुन नल्लेंगिल विबजनत्तिंडे राष्ट्रियम न्यंगल उडे दल्ला अधु केंद्र सर्कार अना राष्ट्रियम पयेट्वन अधी नेधिरे इर ए राज्यत्ते उन्नि पिच्चु निरू थान्मेडिएवड़पम्ते अधेवड़ब्योंड श्रबंगल अन इप्रदि दिबक्ष पार्ट्टी इन दाकलोड प्रसंगम ओके इखट्टतिल कड़ुत्त केंद्रिया विमर्शनंगल उल्कोल्लोंद दुमान अधिने विश्यदामस्यंगल अधिने कूरुदल विवरेंगल ओके आड़ुत्त बुल्लट्टिनल उन्डावू इरुपोट्टोडे वारतामल अवस्थानी कूरुगे आड़ुत्त बुल्लट्टिनल उन्डावू